नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आप ही यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, हम लोग यहाँ डिस्कशन करने वाले हैं अबाउट अ स्टॉक, जहां पर stock split and bonus event दोनों साथ ही साथ होने वाला है। तो यहाँ एक शेयर हो जाएगा तीस शेयर आपके डीमैट अकाउंट में। यहाँ पर अच्छा खासा आपको प्राइस एडजस्टमेंट देखने को मिलेगा। तो क्या ये स्टॉक में खरीदने का मौका है, यहाँ पे यहाँ पर धोखा मिल सकता है, इन सभी चीज़ों को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अबाउट द कंपनी. तो देख सकते हैं इसका अभी भाव चल रहा है, इसका क्लोजिंग प्राइस है सात सौ दस रुपये नब्बे पैसे का, seven hundred ten rupees ninety पैसा का। एंड चेक करेंगे कंपनी का रिटर्न्स क्या आया है, छह महीने में चेक करेंगे रिटर्न्स तो लगभग sixty percent, fifty nine point four five percent already stock भाग चुका है, यानी कि इवेंट होने से पहले स्टॉक में अच्छा खासा उछाल आ चुका है। एक साल में चेक करेंगे तो लगभग तीन सौ तेरह percent, three hundred and thirteen percent का रिटर्न लोगों को आया, यानी कि देख सकते हैं अच्छा खासा रिटर्न आया है। एंड इवेंट से पहले ये स्टॉक भाग चुका है। मैक्सिमम जिन्होंने लंबे समय से होल्ड करके रखा twelve thousand eight twenty five percent का लोगों को यहाँ पर रिटर्न आया है। तो क्या इस जगह पर हम लोग को निवेश करना है कि नहीं करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इन सभी चीज़ों को हम लोग अभी आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला चीज कि यहाँ जो इवेंट होने वाला है उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ दो कॉर्पोरेट इवेंट है, एक है सब डिवीजन Split होने वाला है एंड दूसरा क्या है बोनस इशू को लेकर के। तो सब डिवीजन Split में होगा क्या, तो जो शेयर आप करंटली होल्ड कर रहे हो मल्टीपल शेयर्स में टूट जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर जो Split का रेशियो है वो है टेन टू वन, यानी कि करंटली जो शेयर आप अभी आप होल्ड कर रहे हैं एक इक्विटी शेयर्स, उसका फेस वैल्यू जो है वो दस है, वो टूट करके क्या हो जाएगा दस शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा, एक शेयर हो जाएंगे दस शेयर, एंड जो split shares रहेंगे उसका फेस वैल्यू रहेगा एक। आसान शब्द में एक शेयर हो जाएगा दस शेयर आपके डीमैट अकाउंट में। ये पहला इवेंट हो गया। दूसरा क्या है बोनस इशू। बोनस का रेशियो है टू इज टू वन का, यानी कि for every one existing equity shares, एक शेयर के बदले में कंपनी जो रहता है इशू करेगी दो बोनसेस इशू करेगी, एक शेयर के बदले में दो बोनसेस आपको मिलेगा। एंड यहाँ पर देखिए इसका रिकॉर्डेड फिक्स किया गया है एट्थ, एट्थ नवंबर, आठ नवंबर दो हज़ार चौबीस का रिकॉर्डेड फिक्स किया गया है। So last date to buy share क्या रहेगा, तो सेवन्थ नवंबर तक जो भी शेयर को खरीद करके रिकॉर्डेड तक रखेंगे वो इस कॉर्पोरेट इवेंट के लिए एलिजिबल रहेंगे। अब देखिए यहाँ पर होगा क्या कि Split के कारण अभी हमने डिस्कस किया एक शेयर हो जाएगा दस शेयर, तो हो गया देखिए दस शेयर। जो दूसरा इवेंट है that is bonus, and bonus में क्या होगा, एक शेयर के बदले में दो बोनस शेयर्स आपको मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर होगा क्या, देखिए यहाँ पर Split के कारण एक शेयर हो गया दस शेयर पहले से है, then after that क्या है बीस शेयर आपको बोनस के रूप में मिलेगा। एक शेयर के बदले में दो बोनस, दस के बदले में बीस हो गए, तो टोटल क्या हो जाएंगे तीस शेयर हो जाएंगे, थर्टी शेयर हो जाएंगे। तो एक शेयर हो जाएगा तीस, थर्टी शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में हो जाएगा because of bonus and split. अब देखिए यहाँ पर इस कारण से अच्छा खासा आपको प्राइस एडजस्टमेंट भी देखने को मिलेगा। मान लीजिए इसका सात सौ दस का जो भाव भी आप देख रहे हैं, एक्स डेट से एक दिन पहले का भाव मैं मान रहा हूँ कि ये है, रिकॉर्डेड से एक दिन पहले का भाव मैं मान रहा हूँ सात सौ दस है। अभी क्या है, मान लीजिए आपके पास एक क्वांटिटी शेयर्स है तो क्या हो जाएंगे, Split के कारण हो जाएगा एक से हो जाएगा दस, और उसी रेशियो में देखिए इसका भाव भी गिर करके सात सौ दस से गिर करके सेवन हंड्रेड टेन से गिर करके हो जाएगा सेवेंटी वन। इसके अलावा क्या है, अभी चूंकि Split के कारण हो गया दस शेयर, अब बोनस होना बाकी है, तो बोनस में क्या हो जाएगा, यही शेयर जो रहता है दस शेयर हो जाएंगे, थर्टी शेयर हो जाएंगे, और उसी रेशियो में देखिए भाव जो रहता है ना गिर करके सेवेंटी वन से गिर करके यहाँ पर twenty three point six seven या फिर चौबीस रुपए के राउंड में आपको दिखेगा। तो यहाँ पर देखिए वो दोनों इवेंट के कारण क्या हुआ, क्वांटिटी ऑफ शेयर्स आपके अकाउंट में एक से हो गए तीस, भाव जो रहता है ना सात सौ दस के से गिर करके हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर के अराउंड यहाँ पर प्राइस एडजस्टमेंट देखने को मिलेगा। यहाँ कोई चमत्कार नहीं हो रहा है बिकॉज देखिए आपका इन्वेस्टमेंट आपने जैसे सात सौ दस रुपए लगाए थे प्री Split एंड Bonus, उतना ही रहा पोस्ट भी, देख सकते हैं सेम अमाउंट है, इन्वेस्टमेंट वाले आपका सेम रहा, तो ऐसा कुछ बहुत ज्यादा चमत्कार यहाँ पर देखने को नहीं मिला। तो तब ये क्वेश्चन ये रह जाता है कि जब इन्वेस्टमेंट वैल्यू मेरा सेम है तो फिर company stock split and bonus क्यों लाती है? उसके पीछे रीजन क्या है, लिक्विडिटी बढ़ाने के लिए। क्वांटिटी ऑफ शेयर जब share market में बढ़ जाएगा आफ्टर Split एंड Bonus, इसमें इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग दोनों बढ़ेगा, इस कारण से। दूसरा अफोर्डेबिलिटी, ये शेयर अभी जितना महंगा लग रहा है ये फिर सस्ता लगेगा एंड इस कारण से क्या होगा, रिटेल का पार्टिसिपेंट बढ़ेगा। एंड तीसरा रीजन है कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए भी कंपनी stock split लाती है। तो ये तीन रीजन है, अ, Split एंड Bonus लाने के पीछे रीजन है। आगे बढ़ते इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि क्या इस शेयर में हम लोगों को अब इन्वेस्टमेंट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कंपनी करती क्या है एंड कंपनी का फंडामेंटल कैसा है। तो यहाँ देख सकते हैं कंपनी जो रहता है इनकॉर्पोरेट हुई नाइनटीन एटी फाइव में, engage in manufacturing and trading of containers, packaging, textiles, textile related products and also involve in real estate activities. ये ब्रीफली था अबाउट द कंपनी, कंपनी करती क्या है। अब कंपनी का फंडामेंटल को चेक करेंगे तो स्मॉल कैप स्टॉक है, 1717 करोड़ का इसका मार्केट कैप है, स्टॉक का पीवाई 132, इंडस्ट्री का 31.7, यानी कि स्टॉक का वैल्यूएशन भी काफी महंगा हो चुका है। फिर उसका 5 का 9 से जितना करीब वो तो अच्छा माना जाता है, तो उतना बढ़िया नहीं है। प्रॉफिटेबल स्टॉक है, कोई भी शेयर प्लेज नहीं है, डेट फ्री कंपनी यहाँ पर देखने को मिला है। प्रमोटर का स्टेक देख सकते हैं यहाँ पर 0% यहाँ पर देखने को मिला है। हाई बनाया था 944 का, लो है 162 का। कंपनी का फेस वैल्यू अभी 10 है जो कि चेंज कर जाएगा आफ्टर Split. अब आगे बढ़ते हैं, कंपनी का शेयरिंग हिस्ट्री को चेक करेंगे तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर सिर्फ कौन है, पब्लिक यहाँ पर होल्ड कर रही है, 100% स्टेक होल्ड कर रही है, तो बहुत ज्यादा चांसेस है कुछ प्रमोटर भी इसमें जरूर होंगे। अब आगे बढ़ते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को भी चेक करेंगे तो यहाँ देख सकते हैं कंपनी जो रहता है यहाँ पर जीरो जीरो देख सकते हैं, सेल्स यहाँ पर जीरो हुआ करता था, अचानक 2024 में 61 हुआ, टीटीएम बेसिस पे भी 99 देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ चेक, चेक कीजिएगा तो ये लॉस मेकिंग कंपनी थी, देख सकते हैं नेट प्रॉफिट जो था जीरो था, अचानक 2024 में 11 हुआ एंड यहाँ पर देख सकते हैं अभी टीटीएम बेसिस में 13 है, यानी कि कुछ भी चीज यहाँ पर कांस्टेंट नहीं है, कुछ भी पॉसिबल हो सकता है इन नियर टर्म में भी। अब आगे बढ़ते हैं, कंपनी का चेक करेंगे ऑपरेशंस, तो company has not carried any business operation in financial 2021 due to its poor financial condition, यानी कि कंपनी का फाइनेंशियल कंडीशन भी उतना बढ़िया नहीं है। तो कंपनी का रेवेन्यू ब्रेकअप को चेक करेंगे तो it's a loss making entity है and is not generating any revenue either from operation और from other income for the past many years. तो समझ सकते हैं अभी करंटली ही ये प्रॉफिट में आना स्टार्ट हुई है। पास्ट अगर चेक कीजिएगा कुछ साल से तो यहाँ पर ये लॉस मेकिंग कंपनी थी, अभी जाकर के थोड़ा यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। अब कंपनी का बैलेंस शीट को भी जरा चेक कर लेंगे तो देख सकते हैं बैलेंस शीट जो रहता है यहाँ पर रिजर्व्स नेगेटिव हुआ करता था, अब जाकर के यहाँ पर 10 वहां देखने को मिल रहा है, कोई भी फिक्स एसेट नहीं है। तो फ्रेंड बहुत सारे यहाँ पर रिस्क इन्वॉल्व है इस कंपनी में, तो मैं इस जगह पर कोई भी निवेश नहीं करने वाला हूं because of this event, bonus या stock split. ये था कंप्लीट अपडेट। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.